वही केंद्र सरकार्म ने देश के सबसे बड़े अर्ध सैनिक बल केंद्री डिजर्व पुलिस बल की कुछ महिला कर्मियों की ओर से लगाए गए यौन उत्पीडन के आरोप में CRPF के DIG हजान सीहं को सेवा से बरखास्त कर दिया अधिकारियों ने शनिवार को यह जानकारी दी राश्ट्रपती कार्याले से 30 मई को उप महा निरिक्षक और CRPF के पूर्वखिल अधिकारी खजान सीहं के खिलाप सेवा से बरखास्त की का आदेश जारी किया गया था आदेश में कहा गया है कि सेवा से बरखास्त की 31 मई से प्राभावी है बरखास्त की का अंतिम आदेश CRPF की और से पिछले कुछ महीनों में ग्रह मंत्राले और संख लोक्त सेवा आयो की और से अनुमूदित दो कारण बताओ नूटिस दिये जानने के बाद आया बलके पश्शी में शेत्र के तहट नवी मुंबई में तैनाद सीहने यौन उत्पीडन के आरोपों से इंकार किया था और दावों को जूठे और बे बुनियाद बताए